वर्षा के कारण शहर की गलियों में हुए जलजमाव से गुरुवार को शहर में स्कूली बच्चों को भारी परेशानी हुई। टूटी सड़कों पर पानी जमने से पैदल चलना मुश्किल हो गया है। जिन सड़कों और मोहल्ले में नमामि गंगे, नल जल योजना और नाला और मेन होल का निर्माण कार्य में तोड़फोड़ किया गया, वहां के लोग भारी संकट में फंस गए हैं। मोहल्ले में स्थिति ज़्यादा खराब है। Integrated command and control centre से गुरुवार को जल निकासी व्यवस्था पर नजर रखी गई। सभी कार्यपालक, पदाधिकारी और अधिकारी कर्मियों के साथ वर्षा के दौरान सड़क पर घूमते नजर आए। सभी महत्वपूर्ण चौक चौराहे कैमरे की नज़र में रहे। दावा किया गया कि पानी की निकासी काफ़ी तेजी से हुई है। मोहल्ले में जगह जगह गड्ढा होने से स्थल का कोई निदान नहीं निकल रहा है। होटल मौर्या के किनारे जलजमाव हो गया था। पटना जंक्शन मार्केट क्षेत्र में जलजमाव जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी। शाम तक पानी निकल गया है। बांकीपुर अंचल में वार्ड सतासी और अट्ठासी ज़्यादा प्रभावित रहे। सैदपुर नहर दूसरे दिन भी ओवरफ्लो हो गई। इस कारण बाजार समिति रामपुर, संदलपुर, नंदगांव, रामपुर, बैंक ऑफ बड़ौदा गली, Bahadurpur state bank colony, Kasturba Nagar, Mahavir colony की गलियों में चलना मुश्किल हो गया है। क्षेत्र के निचले इलाके के निवासी जल जमाव के कारण परेशान हैं। करबिगहिया में जल जमाव हो गया। सुपर सकर मशीन से निकासी की जा रही है। न्यू बाईपास के दक्षिण भाग में कई स्थानों पर जलजमाव हो गया। सभी संप हाउस चलते रहा। बुड़को के साथ साथ पटना नगर निगम के कर्मी भी संप हाउसों पर नजर रखे। राजधानी में गुरुवार को मानसून के सक्रिय होने और रुक रुक कर वर्षा होते रहने से संपों पर पानी का दबाव बढ़ गया है। संपों पर पानी का ज़्यादा जमाव नहीं हो, इसके लिए आवश्यकता के अनुसार पंपों को चलाने का निर्देश दिया गया है। पुनई चौक में पांच पंप हैं, लेकिन वर्तमान में जितना पानी आ रहा है उसे दो से तीन ही पंपों से निकाल दिया जा रहा है। वर्तमान में यहाँ पर सभी संप चालू हालत में है। पानी बढ़ने की स्थिति में अन्य पंपों को चालू किया जा सकता है। यही हाल राजापुर पुल का है। राजापुर पुल के पास भी चार बड़े बड़े पंप लगे हैं। जरूरत के अनुसार इन पंपों का संचालन किया जा रहा है। मंदिरी नाले पर दो संप हाउस बनाए गए हैं। दोनों को मिलाकर कुल आठ पंप हैं। सभी चालू हालत में हैं, परंतु नाला एक ही है। यहाँ पर तीन से चार ही पंप चलाने की जरूरत पड़ रही है। बुड़को के अभियंताओं का कहना है कि राजधानी में सभी संपों के संचालन पर नजर रखी जा रही है। जैसे जैसे पानी संग्रह हो रहा है, उसी के अनुपात में पंपों का संचालन किया जा रहा है।
एक बार फिर से बता दूं कि वर्षा के कारण शहर की गलियों में हुए जलजमाव से गुरुवार को शहर में स्कूली बच्चों को भारी परेशानी हुई। टूटी सड़कों पर पानी जमने से पैदल चलना मुश्किल हो गया है। जिन सड़कों और मोहल्ले में नमामि गंगे नल जल योजना और नाला और मेन होल का निर्माण कार्य में तोड़फोड़ किया गया है, वहां के लोग भारी संकट में फंस गए हैं। मोहल्ले में स्थिति ज़्यादा खराब है। सभी कार्यपालक, पदाधिकारी और अधिकारी कर्मियों के साथ वर्षा के दौरान सड़क पर घूमते नजर आए। सभी महत्वपूर्ण चौक चौराहे कैमरे की नज़र में रहे। दावा किया गया कि पानी की निकासी काफ़ी तेजी से हुई है। मोहल्ले में जगह जगह गड्ढा होने से स्थल का कोई निदान नहीं निकल रहा है। होटल मौर्या के किनारे जल जमाव हो गया था। पटना जंक्शन मार्केट क्षेत्र में जल जमाव जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी। शाम तक पानी निकल गया है। बांकीपुर अंचल में वार्ड सतासी और अठासी ज़्यादा प्रभावित रहे। वहीं सैदपुर नहर दूसरे दिन भी ओवरफ्लो हो गई। इस कारण बाजार समिति, Rampur, Sandalpur, Nandgaon, Rampur bank of Baroda गली, Bahadurpur state bank colony, Kasturba Nagar, Mahavir colony की गलियों में चलना मुश्किल हो गया है। इस क्षेत्र के निचले इलाके के निवासी जल जमाव के कारण परेशान हैं। करबिगहिया में जल जमाव हो गया। सुपर सकर मशीन से निकासी की जा रही है। न्यू बाईपास के दक्षिण भाग में कई स्थानों पर जल जमाव हो गया। सभी संप हाउस चलते रहा। बुड़कों के साथ साथ पटना नगर निगम के कर्मी भी संप हाउसों पर नजर रखे।